सो हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। Intraday Bulls में फिर से आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम आपके लिए फिर से काफ़ी अच्छे अच्छे BREAKOUT STOCKS को लेके आए हैं जो कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं पोजिशनल ट्रेड और swing trade के लिए। मैंने कल की वीडियो में काफ़ी सारे स्टॉक्स किए थे, हमारे स्टॉक्स ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। जितने स्टॉक मैंने आपको बताए उसमें सबने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। I R C T C ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। आशा करता हूँ आपने अपने पोजीशन को क्लोज कर लिया होगा। मार्केट कम्प्लीटली पॉजिटिव मोमेंटम में था, है अभी, और मुझे लगता है कि अब एक पुल बैक आ सकता है। आशा करता हूँ आप सभी को समझ में आ रहा हो। और मार्केट काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है I R C T C के लिए। आशा करता हूँ आप सभी ने प्रॉफिट को बुक किया होगा। अगर प्रॉफिट को बुक नहीं किया या स्टॉप लॉस को ट्रेल कर लिया होगा। और अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल से हेल्प आपको मिल सकती है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। तो जो आज के लिए पहला स्टॉक हम देखने वाले हैं वो है Welspun India. इसमें ये लेवल जो यहाँ पर ये विक फॉर्म हो रहा है, ये वीकली टाइम फ्रेम है, ये काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर एक सप्लाई जोन है और कैंडल काफ़ी यहाँ पर बुलिश फॉर्म हो रहा है। अगर जैसे ही इस, इसके ऊपर क्लोज मिलता है और वन डे टाइम फ्रेम में हमें रिटेस्ट मिल जाता है तो काफ़ी चांस है पॉजिटिव मोमेंटम आ सकता है। आपको इंतज़ार करना है कि एकदम अच्छा से रिटेस्ट हो इस पर वन डे टाइम फ्रेम में, उसके बाद आप एंट्री इसमें लेना स्टार्ट कर सकते हैं। ये स्टॉक पोजिशनल ट्रेड के लिए होगा और काफ़ी सिंपल एनालिसिस है। ये एक ट्रेंड लाइन जो मैंने बनाई ये सपोर्ट की तरह काम कर रहा है यहाँ पर, और ये लेवल सिंपली एक रेजिस्टेंस है और ये लेवल भी एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। अगर मार्केट यहाँ से फॉल भी करता है तो कुछ ये एक अच्छा सपोर्ट है, और मार्केट अगर ऊपर में कंसोलिडेट अगर होना स्टार्ट करता है तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर ब्रेकआउट आने का चांस है। जो अगला स्टॉक हम देखने वाले हैं वो है H D F C asset management. इसमें भी एक, एक डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म हो रहा है ये एरिया में, और मार्केट अभी एक रेजिस्टेंस पे क्लोज है, उस लेवल को रिटेस्ट कर चुका है। सिंपली आपको swing trade आपको लेना है या कल इंट्राडे में करना है ट्रेड, तो आप इस लेवल पे बाय कर सकते हैं। काफ़ी सिंपल एनालिसिस है और ये टारगेट आपका ये लेवल हो सकता है। सिंपली यहाँ पर एक अच्छा रेजिस्टेंस है और ये भी पोजिशनल ट्रेड के लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। सिंपली ये लेवल एक काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस है, यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस है, ये लेवल काफ़ी अच्छा सपोर्ट है। सपोर्ट यहाँ भी ये लेवल भी एक अच्छे सपोर्ट की तरह काम करने वाला है, क्योंकि यहाँ पर मार्केट बार बार रिजेक्ट हो चुका है। जैसे कि आपको पता है जो पुराने रेजिस्टेंस होते हैं वो ब्रेकआउट के बाद सपोर्ट में फॉर्म कर लेते हैं। आशा करता हूँ आप सभी को समझ में आ रहा होगा। अगर आपको ये ट्रेंड लाइन का मिलता है ब्रेकआउट तो काफ़ी चांस है एक अच्छे पॉजिटिव मूव आने का। आशा करता हूँ आप सभी को समझ में आ रहा होगा। और जो अगला स्टॉक हम देखने वाले वो I G L Indraprastha gas. Simply market इसमें पॉजिटिव मोमेंटम शो कर रहा है, पर यहाँ पर मार्केट के लिए एक अच्छा रेजिस्टेंस है यहाँ पर। तो पुल बैक अगर यहाँ पर आता है, अगर लगभग कैंडल इसी एरिया में क्लोज होता है अगले वीक, तो चांस है पॉजिटिव मोमेंटम आ सकता है। सिंपली इसमें भी एक, एक डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न फॉर्म हो रहा है वीकली टाइम फ्रेम में, तो काफ़ी पॉजिटिव साइन है यहाँ पर, पर भी। और ये लेवल जैसे मैंने आपको बताया अच्छा रेजिस्टेंस है और ये जो ट्रेंड लाइन है ये पूरा सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। काफ़ी सिंपल एनालिसिस है, आशा करता हूँ आप सभी को समझ में। और वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम यहाँ पर भी बायर्स का है और ये एरिया में वॉल्यूम कम्प्लीटली कॉन्ट्रैक्ट है और मार्केट जब जब फॉल कर रहा है तो वॉल्यूम कम हो रहा है। तो कल हो सकता है कि अगर इसमें ब्रेकआउट मूव आता भी है तो वॉल्यूम पंप होता है, तो चांस एक पॉजिटिव मोमेंटम आ सकता है। तो कल इसको आपको वॉच लिस्ट में ऐड कर लेना है IGL को। जो अगला स्टॉक हम देखने वाले हैं वो है गोदरेज एग्रोवेट। सिंपली ये स्टॉक पहले भी मैंने आपको बताया था, मैंने आपको बताया था इस पर रिटेस्ट पर बाय करना और आपका टारगेट ये ट्रेंड लाइन होगा। काफ़ी पहले मैंने ये वीडियो को बनाया था तब आपको बताया था। सिंपली इसमें हम वनडे में चलते हैं। पहले आप देख सकते हैं मार्केट इस लेवल को रिटेस्ट कर चुका है। अगर इस लेवल में कंसोलिडेशन होता है तो आप इंट्राडे में कर सकते हैं ट्रेड। काफ़ी अच्छे टारगेट्स यहाँ पर भी आपको मिलेंगे और ये लेवल एक अच्छा रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाला है। और अगर इस लेवल का ब्रेकआउट मिलता है तो सिंपली आपका पहला टारगेट ये लेवल होगा, उसके बाद जो ट्रेंड लाइन है वो टारगेट होगा। इसमें भी काफ़ी सिंपल एनालिसिस है। ये लेवल्स मैंने पहले मार्क पर ये जो ट्रेंड लाइन है ये यहाँ से मार्क किया हुआ है और ये सपोर्ट, इन सब पे आपको ध्यान अभी नहीं देना है। और ये जो मेन आपको ध्यान देना है वो ये लेवल है, ये रेजिस्टेंस अच्छा है और ये एक अच्छा सपोर्ट की तरह फॉर्म हो चुका है यहाँ पर ये लेवल, क्योंकि आप देख सकते हैं जितने ज़्यादा कैंडल्स को एरिया में वो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट या रेजिस्टेंस होता है, जैसे आपको पता है। यहाँ पर वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम आज नहीं आया उतना, और जैसे इसमें रिटेस्ट हुआ तो बस नीचे से विक भी फॉर्म हो चुका है। जो रिटेस्ट कैंडल है तो पॉजिटिव मोमेंटम आने का काफ़ी चांस है। आशा करता हूँ आप सभी को समझ में आ रहा होगा। अगर आपको लगता है कि मेरे चैनल से हेल्प मिलेगी तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन दबाइए।